Hello guys and welcome to my YouTube channel technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने Xiaomi Mi 11x Pro के फ़ोन में इन डिस्प्ले Fingerprint Lock कैसे लगाएंगे।
मैं आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाऊंगा अपने फ़ोन को लॉक करके और डिस्प्ले Fingerprint के द्वारा अनलॉक करके। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले जो भी आपके फ़ोन में पासवर्ड पैटर्न लगा है आप लोग उसको हटा दीजिए। प्ले स्टोर को ओपन करिए, यहाँ पे सर्च करना है टच लॉक स्क्रीन। इसके बाद इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, लेकिन ध्यान रहे आपको इसको डाउनलोड करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देना है। डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं अलाउ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके इसको परमिशन देनी होती है। यहाँ पे हम परमिशन दे देते हैं। इसके बाद स्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, स्टार्ट के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और जैसे ही स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब हमको वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे हम वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं यहाँ पे परमिशन मांगी जाती है तो यहाँ पे हम परमिशन दे देते हैं। परमिशन देने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे कुछ वॉलपेपर देखने को आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पे वॉलपेपर को डाउनलोड नहीं करेंगे, अपने फ़ोन में इन डिस्प्ले Fingerprint Lock लगाएंगे, लाइव प्रूफ लॉक करके अनलॉक करके भी दिखाएंगे आप लोगों को। लेकिन उससे पहले किसी भी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद इस पूरे डिस्प्ले में किसी भी एक स्थान पर चार बार क्लिक करना है, कहीं भी आप लोग चार बार क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, जहाँ पे आपने चार बार क्लिक किया है फिर से वहीं पर चार बार क्लिक करना है। इसके बाद फिर से नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड देना है आपको, यहाँ पे कोई भी पासवर्ड बना सकते हैं फोर अंकों का। यहाँ पे दोबारा एंटर करके उसी पासवर्ड को कन्फर्म कर देते हैं। इसके बाद सेट सिक्योरिटी क्वेश्चन का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। कोई भी इसमें से कोई भी पाँच छः क्वेश्चन कोई भी सेलेक्ट कर लीजिए और इसका आंसर आप लोग कुछ भी यहाँ पे लिख दीजिए, कुछ भी टाइप कर सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं वन टू थ्री फोर, यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। इसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग सबमिट के बटन पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पे ध्यान देना है। यहाँ पे जो भी आपने वॉलपेपर चूज किया होगा उसी वॉलपेपर के अकॉर्डिंग आप लोगों को यहाँ पे अलग-अलग स्टाइल में अलग-अलग थीम देखने को मिलती है। कोई भी थीम आप लोग यहाँ पे मैच करेंगे तो कोई भी थीम आपस में मैच नहीं कर रही है, इसलिए आप लोगों को किसी भी एक थीम पर क्लिक करना है। यस का ऑप्शन दिखाई देगा, यस के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को जब आप लोगों को मिल जाए, अब इस एप्लीकेशन को आप लोग कट कर दीजिएगा। कट करने के बाद फाइनली हम अपने फ़ोन को लॉक करते हैं और लाइव प्रूफ दिखा रहे हैं। लॉक करते हैं, अनलॉक करते हैं, स्विप टू ओपन वाला लॉक हम लगाएं, अब भी लगा लीजिएगा स्विप टू ओपन यहाँ पे। लेकिन हम स्विप जैसे ही करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं स्लाइड करने के बाद इन डिस्प्ले Fingerprint मांगा जा रहा है। कोई भी कहीं भी अगर आपके फ़ोन में टच करता है आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जहाँ पे आपने चार बार क्लिक किया था सिर्फ लगातार दो बार क्लिक करेंगे तुरंत आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।